श्री गनेशा या नमहा ये राशी फल चंदर राशी पर आधारित है चंदरमा मन के कारक है हमारे मन पर जो भी उतार चड़ाव आते है वो चंदरमा की स्तिती लेकर आती है और इस वजे से चंदरमा की पोजिशन हमारे रोज के जीवन को बहुत ज़्यादा प्रभावित करती है और इसके according हमारा दिन अच्छा या बुरा जाता है तो आईए जानते हैं इस दिन चंद्रमा आप के लिए किस तरह के परिणाम ला रहे हैं चंद्रमा आपकी कुंडली के पांच्वे स्थान में रहेंगे जी हाँ पांच्वे भाव में चंद्रमा के होने से ये आपके लिए सबसे बहतरीन समय होगा चंद्रमा के पांच्वे भाव में होने से आप काफी अच्छा प्रदर्शन कर पाओगे इस समय में आपकी आर्थिक स्थिती मजबूत रहेगी, खर्चे कम होंगे और इंकम ज्यादा होगी, मन पसंद रहेगा, कोई टेंशन नहीं होगा, सुबै से ही आप जोश में रहोगे, उत्साह में रहोगे, इस समय में आपके रुके हुए सारे पेंडिंग काम पूरे हो जा है, वो आपको वापस मिल सकते है, अटके हुए काम पूरे करने के लिए समय काफी अच्छा है, दामपत्ति जीवन में मधूरता रहेगी, घर में खुशनुमा माहोल रहेगा, इस दिन फैमिली के साथ समय व्यतित करना काफी अच्छा रहेगा, आप भी खुश होगे और आ आप समय व्यतित कर सकते है, लाइफ के बारे में मिलकर कोई अच्छा डिसिजन भी ले सकते है, आज खर्चे नहीं होगे, लेकिन आए अच्छी रहेगी, स्टूडेंस के लिए भी समय अच्छा है, अपनी पढ़ाई पर पूरा फोकस रखें, और अच्छे समय का पूरा ल के लिए उपयुक्त है, सारे सरकारी काम इस वक्त पूरे हो जाएंगे, इस समय में सरकार की तरफ से मान प्रतिष्ठा मिल सकती है, जो लोग राजनीती में हैं, उनके लिए ये दिन काफी शुब रहेगा, इस समय अच्छानक से धन की प्राप्ती भी होने के योग बन रहे हैं, यानि जो लोग शेयर्स में इन्वेश करते हैं, उन्हें मुनाफ़ा हो सकता है, इस समय में गुप्त धन मिलने के भी योग बन रहे हैं, हो सकता है कोई लखी ड़ा या इनाम, इसमें भी आपको कोई फायदा हो जाएं, इस समय में आप काम करने के नए जरिये भी काम मिल सकता है, निवेश करने के लिए और कोई महतोपुर्ण निरने के लिए भी समय अनुकुल है, इस दिन आपका स्वास्त अच्छा रहेगा, देली अक्टिविटी चुरू रखे, योगा करे, प्रानयाम करे, सुबे का टहलना जारी रखे, अपने डाइट पर ध्यान खुद भी स्वस्त रहे और आपके अपनों को भी स्वस्त रखे, इस दिन लाल रंग का इस्तेमाल करना आपके लिए अच्छा रहेगा और एक अंक इस दिन आपके लिए लखी साबित हो सकता है, दोस्तो ये राशी फल चंद्र राशी पर आधरित है, लेकिन कभी-कभी हम हमारी परसनल कुडली में बाकी ग्रहों की पोजिशन कुछ इस तरह की होती है कि आपके राशी फल परिणाम में बदलाव दिख सकता है, इसलिए राशी फल को एक मार्ग दर्शन के तोर पर लिया जाए तो ज्यादा अच्छा रहेगा